In the custody of police officer. तो section 27 कहता है कि accused person कहाँ है, ये पुलिस कस्टडी में है, राइट। तो अगर पुलिस कस्टडी में accused person से हमें कुछ इंफॉर्मेशन रिसीव होता है during the discovery of fact, तो हमें उस इंफॉर्मेशन के केवल उतने पार्ट को एविडेंस के तौर पे पेश करना है जो कन्फेशन को या तो प्रूफ करता हो या तो डिस्प्रूव करता हो। Information received during discovery of fact. Evidence law के इस लेक्चर सीरीज में आज हम section 27 of law of evidence से डील करेंगे। अपने प्रीवियस कुछ वीडियो लेक्चर्स में हमने कन्फेशन के कंप्लीट कॉन्सेप्ट को समझा है, proper notes, illustrations and case laws के थ्रू। हमने सेक्शन 24, 25 और 26 को डिटेल में समझा। आज हम डील करेंगे section 27 of law of evidence से, राइट। तो हमारे एविडेंस एक्ट का जो चैप्टर 2 है वो डील करता है रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट से, और इसके जो सेक्शंस हैं वो शुरू होते हैं सेक्शन 5 to 55, right. इसी पर्टिकुलर चैप्टर में सेक्शन 17 से लेकर के 31 तक के जो प्रोविजंस हैं वो डील करते हैं एडमिशन से, राइट। और ये जो सेक्शंस हैं इन्हें हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। पहला पार्ट एडमिशन का है, section 17 to 23 and section 31, और दूसरा पार्ट है कन्फेशन का, सेक्शन 24 से लेकर के 30 तक।
राइट। तो ये आपके अंडरस्टैंडिंग को रिकॉल कराने के लिए था। अब देखो, हमने एडमिशन के कंप्लीट कॉन्सेप्ट को समझा है, कन्फेशन को हम ऑलमोस्ट खत्म करने वाले हैं। एडमिशन और कन्फेशन के कंप्लीट कॉन्सेप्ट को हमने समझा है और इन दोनों टर्म्स के बीच क्या डिफरेंसेस हैं, किस हद तक ये दोनों सिमिलर हैं, इन सभी एस्पेक्ट पे हमने बात किया, राइट। तो आज हम डील करेंगे section 27 of evidence act से, जो कि कन्फेशन का एक सेक्शन है। चलिए, सेक्शन 27 क्या कहता है? It states that how much of information received from accused may be proved, right? How much of information received from accused may be proved. यानी accused person से हमने कुछ इंफॉर्मेशन रिसीव किया और वो इंफॉर्मेशन क्रूशियल इंफॉर्मेशन था, लेकिन वो इंफॉर्मेशन वॉल्यूमिनस था, राइट। तो उस इंफॉर्मेशन के कितने पार्ट को हमें प्रूव करना चाहिए या उस इंफॉर्मेशन के कितने पार्ट को हमें एविडेंस के तौर पे कोर्ट में पेश करना होगा। तो एक्यूज्ड पर्सन से हमने जो इंफॉर्मेशन रिसीव किया है उस रिसीव्ड इंफॉर्मेशन के कितने पार्ट को हमें कोर्ट में प्रूव करना है, यही कहता है हमारा सेक्शन 27, राइट। अब देखो, सेक्शन 27 को हमेशा रीड विथ सेक्शन 39।
For the sake of your understanding आपको section 27 को सेक्शन 39 के साथ पढ़ना चाहिए। अब सेक्शन 39 क्या कहता है, देखो, statement in form of conversation, document, electronic records, books और series of letters and papers. यानी जो स्टेटमेंट है वो किस फॉर्म में है? कॉन्वर्सेशन के फॉर्म में है, डॉक्यूमेंट के फॉर्म में है, इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड्स के फॉर्म में है, books, series of letters, papers के फॉर्म में है। यानी वो पर्टिकुलर स्टेटमेंट वॉल्यूमिनस है, राइट। तो अगर स्टेटमेंट वॉल्यूमिनस है तो हमें केवल स्टेटमेंट के उतने पार्ट को एविडेंस के तौर पे पेश करना होगा जो कैपेबल हो पूरे स्टेटमेंट के समरी को बताने के लिए शॉर्ट में। तो सेक्शन 39 सिंपली ये कहता है कि अगर स्टेटमेंट वॉल्यूमिनस है, it means it is in form of conversation, documents, electronic records, books, series of letters, papers, तो हमें स्टेटमेंट के केवल उतने पार्ट को कोर्ट में एविडेंस के तौर पे पेश करना चाहिए जिससे हमारे पूरे स्टेटमेंट का समरी समझ में आ जाए, क्योंकि कोर्ट का जो टाइम है वो क्रूशियल है, तो हमें कोर्ट के टाइमिंग को ध्यान में रखना है। हमें केवल उतने पार्ट ऑफ एविडेंस को पेश करना है जिससे जो समरी है वो हमें समझ में आ जाए, राइट। अब इसी चीज को आप ध्यान में रखो और सेक्शन 27 जो कि डील करता है कन्फेशन से, उसे कनेक्ट करो। जैसे section 27 states that information received during discovery of fact from a person accused of any offense in the custody of police officer. तो सेक्शन 27 कहता है कि accused person कहां है, ये पुलिस कस्टडी में है।
राइट। तो अगर पुलिस कस्टडी में एक्यूज्ड पर्सन से हमें कुछ इंफॉर्मेशन रिसीव होता है during the discovery of fact, तो हमें उस इंफॉर्मेशन के केवल उतने पार्ट को एविडेंस के तौर पे पेश करना है जो कन्फेशन को या तो प्रूफ करता हो या तो डिस्प्रूव करता हो। Information received during discovery of fact from a person accused of any offence in the custody of police officer, आगे कहता है only that much of information is to be proved which either amounts to confession or not। तो हमें इंफॉर्मेशन के केवल उतने पार्ट को प्रूफ करना है जो या तो कन्फेशन को इंश्योर करता हो या नहीं करता हो, right. Now what are the requirements of section 27? तो section 27 आपको समझ में आ गया। पुलिस कस्टडी में पर्सन जो कि एक्यूज्ड है किसी ऑफेंस का, police during the discovery of fact उस एक्यूज्ड पर्सन से कुछ इंफॉर्मेशन रिसीव करती है, तो उस रिसीव किए गए इंफॉर्मेशन के केवल उतने पार्ट को हम प्रूफ करेंगे जो एक्यूज्ड पर्सन के कन्फेशन को बताता हो, उसके गिल्ट को बताता हो या नहीं बताता हो, right. What are the requirements of section 27? देखो, पहला, ये आपके बेयर एक्ट में सेम ऐसे दिया गया है, ठीक है। इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप बेयर एक्ट पढ़ते हो तो सभी पॉइंट्स अपने आप क्लियर हो जाएंगे, राइट। तो what are the requirements of section 27? पहला, पर्सन मस्ट गिव इंफॉर्मेशन। तो बैकग्राउंड में जो आवाजें आ रही हैं प्लीज आप उसे इग्नोर करिए, ठीक है। तो हाँ, हम रिक्वायरमेंट्स ऑफ सेक्शन 27 से डील कर रहे हैं। तो पहला रिक्वायरमेंट, पर्सन जो कोई इंफॉर्मेशन देगा वो किसी पर्टिकुलर फैक्ट से रिलेटेड होना चाहिए। दूसरा, at the time of giving information in the police custody वो पर्टिकुलर पर्सन किसी पर्टिकुलर ऑफेंस के रिगार्ड में एक्यूज्ड होना चाहिए। तीसरा, पर्सन पुलिस ऑफिसर के कस्टडी में होना चाहिए।
जिन भी इंफॉर्मेशन को रिसीव किया गया हो during the discovery of fact from the accused, वो उसके ऑफेंस से रिलेटेड हो। फिर कहता है facts discovered on such information may be proved and not any other. तो during the discovery of fact जिन भी इंफॉर्मेशन को रिसीव किया गया है, ड्यूरिंग डिस्कवरी ऑफ फैक्ट जिन भी इंफॉर्मेशन को रिसीव किया गया है, केवल उन्हीं इंफॉर्मेशन को हमें प्रूव करना है, दूसरे इंफॉर्मेशन को हमें नहीं प्रूव करना है। ठीक है, तो these are some essentials of section 27, right. चलिए अब कुछ केसेस हैं। देखो, सबसे पहला केस है आपका Agnu Nagesia versus state of Bihar. Agnu Nagesia versus state of Bihar. It has been held that merely the fact discovered is admissible in evidence under section 27. तो Agnu Nagesia versus state of Bihar के केस में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि सेक्शन 27 के अकॉर्डिंग जिन भी फैक्ट्स को डिस्कवर किया गया है केवल वही फैक्ट्स एडमिसिबल हैं and not any other facts are admissible. ठीक है, तो यानी during the discovery of fact जिन भी इंफॉर्मेशन को रिसीव किया गया है एक्यूज्ड पर्सन से, केवल वही इंफॉर्मेशन क्या है, एडमिसिबल है अंडर सेक्शन 27। ठीक है, दूसरा केस क्या है, in state of UP versus Devaman Upadhyay. देखो, it is held that under section 27 that part of confession is admissible from which any fact is discovered. तो अंडर सेक्शन 27 कन्फेशन का केवल उतना ही पार्ट एडमिसिबल है जहां से हमें कुछ फैक्ट्स प्राप्त होते हों। कन्फेशन का केवल उतना ही पार्ट एडमिसिबल है under section 27 which leads to discovery of new facts, right.
तीसरा हमारा Pulkutty Kotayya and others versus Emperor. It is held that information under section 27 may be given in evidence which is apparently related to facts discovered. तो ये पर्टिकुलर केस भी यही कहता है, ठीक है, कि जो भी इंफॉर्मेशन रिसीव किया गया है अंडर section 27, उसी इंफॉर्मेशन को हम एविडेंस के तौर पे देंगे which is apparently related to the fact discovered. In Bharat versus State of MP, it is laid down that the evidence of police officer cannot be relied as to fact of discovery. तो अगर पुलिस ऑफिसर कोई एविडेंस देता है तो वो चीज़ फैक्ट ऑफ डिस्कवरी के तहत नहीं आएगा अंडर section 27। केवल एक्यूज्ड अगर कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करता है during the discovery of fact तो वही केवल एडमिसिबल है, ठीक है। अब देखो, for the application of section 27 it is necessary that the person giving information must be accused. तो section 27 के एप्लीकेशन के लिए ये नेसेसरी है कि जो पर्सन इंफॉर्मेशन दे रहा है he must be an accused at the time of giving information. दूसरा, he must be in police custody, वो पुलिस कस्टडी में होगा उस समय ड्यूरिंग गिविंग इंफॉर्मेशन। ये कहा गया state of UP versus Devmani, ठीक है। तो ये था आपका section 27 और इसेंशियल्स ऑफ section 27 और कुछ केस लॉज जो आपके बेरक में दिए गए हैं। अब हम डील करेंगे section 28, 29 और 30। इन तीन सेक्शंस को पढ़ने के बाद हमारा एडमिशन और कन्फेशन का जो कंसेप्ट है वो एंड हो जाएगा, राइट। तो this is all about today's lecture. आज के इस पर्टिकुलर वीडियो में हमने section 27 से डील किया। अगर section 27 आपको समझ में आ गया है तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियोस को लाइक करिए और कमेंट बॉक्स में अपनी ओपिनियन ज़रूर शेयर करिए। Thank you, have a nice day.